गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी आज हम बात करने जा रहे हैं जो इस वक्त की ख़ास प्रॉब्लम है lenticel blotch या corkspot या Bitter Pit ये तीन प्रॉब्लम्स यहाँ पर इस वक्त जो मौसम के हालात की वजह से इस वक्त जा, जारी हैं कश्मीर में पूरे कश्मीर में नॉर्थ से लेकर साउथ तक। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर देख लीजिए आप ये आपका Bitter Pit का स्टार्ट हो चुका है क्योंकि ये छोटे छोटे जो आप देख रहे हैं तो इसकी वजह अभी ये मतलब बायोटिक एंड एबायोटिक स्ट्रेस जो हमारे प्लांट्स में होता है, ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। बायोटिक मीन्स कि जैसे आपका अल्टरनेरिया या स्कैब का जो भी है, वो उसकी वजह से प्रॉब्लम हो जाती है। एबायोटिक मौसम की तब्दीली की वजह से होती है, डेफिशिएंसी की वजह से होती है। इसी तरह आज हम जो बात करेंगे, जैसे लेंटिसेल्स के बारे में, लेंटिसेल्स जो हैं वो एक नॉर्मल फिनोमेना है, ये they are natural openings natural openings in the fruits on the trees and other things, वहाँ से गैसियस एक्सचेंज होता है। लेकिन क्या प्रॉब्लम होती है, कभी ड्राई कंडीशंस हो जाती हैं। ड्राई कंडीशन की वजह से जो न्यूट्रिएंट अपटेक है ज़मीन से वो नहीं हो पाती पूरी तरह से। खासकर कैल्शियम का रोल इसमें बहुत ज़्यादा है, क्योंकि एक ग्रोइंग फ्रूट में जब सेल डिवीजन होता है, सेल्स एक से दो, दो से चार, चार से आठ बनती रहती हैं, तो इसमें लेंटिसेल्स भी बढ़ना बढ़ना शुरू हो जाएंगी। जब आपका कैल्शियम नहीं मिला, क्योंकि कैल्शियम is a glue, वो एक पूरा गोंद की तरह से उनको आपस में बांध लेता है, तो जो लेंटिसेल है वो बर्स्ट हो जाते हैं, तो उसकी वजह से वहाँ पर ब्लॉचिंग होती है, कलर डिफरेंट आएगा आपको, वहाँ पर ब्राउन और ब्लैक कलर्स हो जाएंगी, जिसकी वजह से तो मतलब that is because of the deficiency of calcium. ये कोई बीमारी नहीं है, लेकिन कैल्शियम की डेफिशिएंसी है। और दूसरा जो है जैसे Bitter Pit या corkspot, ये दोनों भी एसोसिएटेड हैं इसी चीज़ के साथ कि आपका जो नीचे से कैल्शियम का खिंचाव है वो नहीं हो पाता है, क्योंकि ड्राई कंडीशंस है या अदर एडवर्स कंडीशंस जैसे ज़्यादा बारिशें भी हो जाएंगी तब भी लीच डाउन हो जाती हैं कई न्यूट्रिएंट्स हमारी, जिसकी वजह से न्यूट्रिएंट अपटेक नहीं होता, पर्टिकुलरली कैल्शियम की बात करूंगा मैं। तो लोग इसको कभी कभी कंफ्यूज करते हैं, जैसे पिन पिन स्कैब या लेंटिसेल, इनको कंफ्यूज करते हैं लोग, लेकिन वो दो अलग अलग चीज़ें हैं। पिन स्कैब तो स्कैब है, उसमें स्कैब का ऑर्गेनिज्म है, लेकिन lenticel blotch जो है वो because of calcium deficiency है या ओवरऑल नेचुरल फिनोमेना भी है उसमें। दूसरा जो Bitter Pit और ये corkspot है वो भी because of calcium deficiency है। छोटे छोटे डिप्रेशन हो जाती हैं, वहाँ सड़ना शुरू होता है, टेस्ट में बिटरनेस आ जाती है, इसीलिए वो बिटर स्पॉट उसको हम कहते हैं। और ज़्यादातर इसका अगर हम इसी तरह के मेवे को स्टोर करेंगे अपने स्टोरेज में, सी ए स्टोर में या कहीं पर भी स्टोर करेंगे, उसके बाद वो दाग जो है बढ़ने शुरू होते हैं। और आपको ये पता होना चाहिए, जहाँ पर ज़ख्म लगता है किसी भी मेवे में या किसी भी पेड़ पर, इंसान पर, वहाँ पर नासूर बनना शुरू होता है। बाकी जरासीम, बाकी किस्म के फफूंद जो है वो उस पर हमला कर सकते हैं, इसलिए वो और उसका जो ख़राबी है मेवे में इजाफा हो सकता है उसका। इसलिए ये सारी चीज़ें कैल्शियम के साथ एसोसिएटेड हैं। कैल्शियम यहाँ पर कमी पाई गई है और ज़्यादातर इसका एसोसिएशन है मौसम के साथ, क्योंकि खिंचाई नहीं हो पाती है। इसलिए मजबूरी है कि हम कैल्शियम की स्प्रे करें। यहाँ पर यूपीएल की तरफ से ब्रिक एक बहुत ही बढ़िया दवाई है जिसमें कैल्शियम 9.75 परसेंट है, नौ अशारिया पचहत्तर फीसदी है, जो अगर हम कम से कम तीन चार स्प्रे, जो हमारे यूएसए के काउंटर पार्ट हैं, वहाँ पर पांच स्प्रेज उन्होंने रिकमेंड की हैं कम से कम कैल्शियम की, तब जाके उनका जो फ्रूट है without bitter pit, without cork spot, without lenticel blotch आपके पास मुहैया होता है। उसमें शाइन भी आती है, उसमें फर्मनेस भी आती है, क्योंकि calcium is for firmness also. तो ये सारी चीज़ें अगर हम यहाँ पर ब्रिक की स्प्रेज करें, कम से कम पंद्रह पंद्रह दिन के बाद चार स्प्रेज करें, तो आपका जो मेवा है इन चीज़ों से महफूज रहेगा। तो खा, खास कर जो जो देखा गया है, मटर दाने के बाद पंद्रह पंद्रह दिन के गैप्स के बाद अगर हम ब्रिक का स्प्रे करें तो ये बहुत ही बढ़िया आपका जो मेवा है वो उसमें lenticel blotch या बाकी Bitter Pit या corkspot जैसी एबायोटिक स्ट्रेस, एबायोटिक बीमारियां नहीं आएंगी। तो आ, मैं ये भी यहाँ पर आपको बताता चलूँ कि जो ब्रिक है वो एक कंटिन्यूस मल्टी स्टेज फर्मेंटेशन की वजह से बना हुआ है। उसमें कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। लोग कहते हैं कि कैल्शियम से कुछ साइड इफ़ेक्ट्स आते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। वो फर्मेंटेड प्रोडक्ट है, ऑर्गेनिक प्रोडक्ट है, पेटेंटेड प्रोडक्ट है, पचास साठ मुल्कों में उसका इस्तेमाल किया जा रहा है। One of the best products, तो आप उसका भरपूर इस्तेमाल कीजिए और उसका भरपूर फ़ायदा उठाइए।